Good morning students. Students, आज हम सोशल रिफॉर्मर्स के बारे में पढ़ेंगे जिन्होंने हमारी सोसाइटी से बहुत सारी बुराइयों को दूर करने में एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं chapter some eminent social reformers. कुछ फेमस रिफॉर्मर्स हैं। तो ये जो रिफॉर्मर्स थे, ये रिफॉर्मर्स ने बहुत सारे मूवमेंट चलाए रिफॉर्मेशन के लिए, यानी सुधार के लिए, सोसाइटी में मॉडर्नाइजेशन के लिए। और ये कौन थे? ये सब एजुकेटेड और टैलेंटेड लोग थे और ये समाज में एक बदलाव लाना चाहते थे, वहाँ की सोसाइटी को मॉडर्न करना चाहते थे, यहाँ पे जो बुराइयाँ थी उसको दूर करना चाहते थे। तो इसलिए उनको ये जो इंडियंस पीपल थे इनको अपने ऊपर बहुत सारा विश्वास भी था। और ये एक्चुअल में जो इनका विश्वास था, इन्होंने जो एक लहर सी चलाई मूवमेंट्स की, उसकी वजह से यहाँ पर इनको जीत भी हासिल हुई। इवन इन रेवोल्यूशन वर, अगर हम इनका रिवोल्यूशन करें, इनको देखें, तो हमें पता चलता है कि ये जो रिफॉर्मर्स, रिफॉर्मर्स हुए, यानी ये जो सुधार हुए, इन सुधार की वजह से, यानी इस ये सुधार जो थे, इनका रिजल्ट ये निकला कि ये जो है पहले से अच्छा था, यानी अच्छाई के लिए किए गए थे। और कौन-कौन से फेमस लीडर थे जिन्होंने मूवमेंट्स चलाए, इन मूवमेंट्स में इंक्लूड कौन-कौन से थे? सबसे पहले हम राजा राम मोहन राय का नाम आता है, फिर ईश्वरचंद विद्यासागर, स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद, रामकृष्ण परमहंस और इनके अलावा भी बहुत सारे फेमस लीडर थे जिन्होंने इस तरह के मूवमेंट्स को स्टार्ट किया। तो हम सबसे पहले पढ़ते हैं राजा राम मोहन राय के बारे में। राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी और बहुत सारे इंडियन रिफॉर्मर्स जो थे, जो इनके ग्रुप में थे, वो बहुत सारे सोशल जो प्रैक्टिस थी उनको चेंज करना चाहते थे, उनमें चेंजेस लाना चाहते थे। The central figure in awakening Raja Ram Mohan Roy, he was moved to by deep love for his people and country and worked hard all the life for social, religious, intellectual and the political regeneration. जो राजा राम, अभी हमने जैसे पढ़ा कि बहुत सारे रिफॉर्मर्स जो हैं, ग्रुप थे जो इन सोशल, हमारे सोसाइटी में जो सोशल प्रैक्टिस थी उनमें चेंजेस लाना चाहते थे, लेकिन इनमें हम सेंट्रल में सबसे पहले किसको देखते हैं, जो राजा राम मोहन राय का नाम आता है। और इनको अपने देश के, अपने देश के लोगों से, अपनी कंट्री से बहुत ज़्यादा प्यार था और ये इनके लाइफ में जो लाइफ के लिए अच्छा बनाने के लिए बहुत सारा हार्डवर्क करना चाहते थे और इन्होंने हार्डवर्क भी किया। और ये सोशल, रिलीजियस, पॉलिटिकल, इंटेलेक्चुअल हर तरीके से लोगों, जो लोगों की लाइफ है उनको चेंज करना चाहते थे, ठीक है, उनको रीजनरेशन, रीजनरेट करना चाहते थे, यानी उनमें सुधार लाना चाहते थे। राजा राम मोहन राय का जन्म जो है वो एक कंजर्वेटिव ब्राह्मण फैमिली में हुआ था, ठीक है। एक बिल्कुल रूढ़, जिसको हम ये कहें कि पूरी तरीके से रूढ़िवादी नियमों को मानने वाली फैमिली में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? बंगाल में, और 1772 में हुआ था। He was a great scholar in Persian language like Sanskrit, Greek, Hebrew, French and Latin. और वो बहुत, वो एक बहुत बड़े विद्वान थे, किसके? संस्कृत के, ग्रीक के, हिब्रू के, फ्रेंच एंड लैटिन के। He did the translation of Upanishad in Bengali, English and Hindi and wrote commentaries on Vedic सूत्र, sutras. इन्होंने क्या किया कि बहुत सारे जितने उपनिषद से उनको ट्रांसलेट किया बंगाली में, इंग्लिश में और हिंदी में, और बहुत सारी जो वैदिक सूत्र थे उनको भी लिखा। He establish close contact with Christian missionaries, और इनका क्रिश्चियन मिशनरीज से बहुत ही अच्छा कॉन्टेक्ट था। And enter into the service for East India Company, और ये ईस्ट इंडिया कंपनी में जो है सर्विस भी इन्होंने की, वहाँ पर भी एंटर हुए। In 1828 he founded the Brahmo Samaj, और 1828 में इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की। Mughal emperor had bestows on him the title Raja, और मुझे जो मुगल एम्पीरियर था उसने इनको राजा का टाइटल दिया। और फिर उसके बाद ये इंग्लैंड गए and after returning to India, जब वापस आए तो उन्होंने उसका नाम, यानी जो ब्रह्म सभा पहले जिसका नाम रखा था फाउंडेशन 1928 में जो इन्होंने बनाया था, ब्रह्म सभा का नाम चेंज करके उन्होंने ब्रह्म समाज कर दिया, ठीक है। यानी जो ब्रह्म सभा थी उसी को इन्होंने चेंज करके ब्रह्म समाज नाम कर दिया। और इन्होंने टू जो न्यूज़पेपर थे वो भी स्टार्ट किए थे, एक बंगाली लैंग्वेज में था, दूसरा पर्शियन लैंग्वेज में था। The Brahmo Samaj started the Brahmo movement, और ब्रह्म समाज ने ब्रह्मो मूवमेंट को भी स्टार्ट किया। ब्रह्म, ब्रह्म समाज का विश्वास था कि सभी धर्म जो हैं सभी में समानता है, सभी धर्म इक्वल हैं, सभी से लोगों में इक्वालिटी है, यानी वो समानता में विश्वास रखते थे। The great achievement of Raja Ram Mohan Roy in the field of social reforms was the abolition of sati pratha by the British in 1829। और जो हम राजा राम मोहन राय का सबसे बड़ा अचीवमेंट देखते हैं सोशल रिफॉर्म्स में, वो ये है कि उन्होंने सती प्रथा को बंद कराया था 1929 में। एंड थ्रू हिज एफर्ट, उनके एफर्ट से ही जो गवर्नमेंट थी, यानी ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, उसने इसको जो नाइन एटीन सेवेंटी टू में जो चाइल्ड मैरिज थी उस पर भी बैन लगा दिया था। यानी राजा राम मोहन राय के द्वारा चाइल्ड मैरिज पर को बैन किया गया और सती प्रथा को भी बैन किया गया। देखिए बेटा, सती प्रथा क्या होती है? सती प्रथा होती है कि अगर किसी वाइफ का हस्बैंड मर जाता था तो उसको उसकी अपने हस्बैंड की चिता के साथ जिंदा ही जलना पड़ता था, ठीक है, यानी जिंदा ही उसको भी उसकी चिता के साथ ही जलना पड़ता था। और चाइल्ड मैरिज में क्या होता था, बहुत ही कम उम्र में छोटे-छोटे बच्चों की शादी कर दी जाती थी, ठीक है।
The Brahmo Samaj open various schools. Brahmo Samaj ने गर्ल्स के एजुकेशन के लिए बहुत सारे स्कूल भी खोले और बहुत सारे वोकेशनल इंस्टीट्यूट खोले बॉयज़ के लिए, यानी उनको व्यावसायिक शिक्षा देने के लिए, ताकि वो कुछ ऐसा काम कर सके जिससे कि वो अपनी सोर्स ऑफ अर्निंग उनका तैयार हो सके। Despite radicals and the opposition from Orthodox Hindus, Raja Ram Mohan Roy succeed in opening branch of Brahmo Samaj in different part of the country. यानी आप बहुत सारे जो रेडिकल्स थे या जो अपोजिशन ऑर्थोडॉक्स हिंदूज थे जो कि बहुत ज़्यादा रूढ़िवादी थे, इन सब जो चेंजेस सोसाइटी में आ रहे थे उन चेंजेस को जो लोग एक्सेप्ट नहीं करना चाहते थे, वो चेंजेस नहीं लाना चाहते थे, उन लोगों ने राजा राम मोहन राय का अपोज किया, उन्होंने उनका विरोध किया। लेकिन इन सब विरोधों के बाद भी राजा राम मोहन राय ने कंट्री के अलग-अलग पार्ट में ब्रह्म समाज की स्थापना की, उसकी ब्रांचेस को ओपन किया। He believes, his beliefs in brotherhood of mankind had against brought him the England as if ordinance by destiny. मानव जाति पर के भाईचारे में जो उनका विश्वास था उसकी वजह से वो वापस इंग्लैंड में गए और वहाँ पर यानी जैसा उनकी किस्मत में लिखा हुआ था इस वो वापस गए वहाँ पर। और राजा राम मोहन राय ने बैरिस्ट्रोल की जो बैरिस्ट्रोल पास किया इंग्लैंड में 1833 में, ठीक है। और नहीं बैरिस्टर की उपाधि उन्हें, बैरिस्टर की डिग्री उन्होंने ली 1833 में। नेक्स्ट है Ishwar Chandra Vidyasagar. Ishwar Chandra Vidyasagar was born in a poor Brahmin family in 1820। Ishwar Chandra Vidyasagar का जन्म 1820 में एक बहुत गरीब सी ब्राह्मण फैमिली में हुआ था। He struggled through hardship to educate himself and in the end and rose in 1851 to the position of the principalship in the Sanskrit College और इन कलकत्ता। उन्होंने बहुत ज़्यादा परिश्रम किया, बहुत स्ट्रगल किया अपने आप को शिक्षित करने में, अपने आप को पढ़ाने में, और धीरे-धीरे 1851 तक वो ऊपर भी उठते गए, यानी एटी, और उसके बाद 51 में उन्हें वो जो संस्कृत कॉलेज था कलकत्ता में, वहाँ के वो प्रिंसिपल भी बने। यानी उनका जो स्ट्रगल था वो उसने उन्हें ऊपर उठाया और उसके बाद उन्हें विद्यासागर की जो टाइटल था वो भी दिया गया। Was conferred on him to recognition to his service to the college. और यानी उनकी को-, जो सर्विस थी, उनकी जो सेवा थी, उसकी वजह से प्रसन्न होकर, उनको खुश होकर ये टाइटल विद्यासागर का टाइटल दिया गया। He was a great humanist, वो बहुत ही अच्छे इंसान थे। And oppose immense sympathy for the poor, और उनके, अ, गरीबों के लिए उनके मन में बहुत ज़्यादा क्या था, सिंपैथी थी। And unfortunate and the oppress, यानी जो दलित लोग थे, जो, अ, दबे हुए लोग थे, जिनको कुचला हुआ लोग था, उन, अ, उनके लिए उनके मन में बहुत ज़्यादा, अम, अ, क्या कहते हैं, प्यार था उनके मन में, ठीक है।
Ishwarchandra Vidyasagar open the gate of the Sanskrit college to non Brahmin. Ishwarchandra Vidyasagar ने जो संस्कृत कॉलेज था उसमें जो ब्राह्मण नहीं थे उन लोगों के पढ़ने के लिए भी व्यवस्था की, यानी उन्होंने उस कॉलेज के जो दरवाजे थे वो अदर्स के लिए भी ओपन करा दिए। जो पहले क्या होता था कि संस्कृत की शिक्षा सिर्फ ब्राह्मण ही ले सकते थे, लेकिन ईश्वरचंद्र विद्यासागर के द्वारा जब उन्होंने अपने काम करने शुरू किए, उन्होंने रिफॉर्म्स करने शुरू किए, तो उन्होंने संस्कृत कॉलेज में बाकी लोगों के लिए भी एडमिशन ओपन करा दिए। Students four he was oppose to the monopoly of Sanskrit studies that the prestige caste enjoy at the time. यानी उन स्टूडेंट्स के लिए भी जो दबे हुए थे, जो अपने कास्ट के कारण जिनको संस्कृत नहीं पढ़नी जाती थी, यानी पहले संस्कृत पर सिर्फ जो प्रेस्टीज से क्लास जो होती थी, जो जैसे ब्राह्मण होते हैं उनकी ही मोनोपोली, उन्हीं का एक अधिकार था, लेकिन अब क्या है, सभी लोग जो है संस्कृत पढ़ सकते थे। Above all he he remembered gratefully by his countrymen for his contribution to the upliftment of Indian downtrodden womanhood. और उन्होंने जो वुमेन को ऊपर उठाने के लिए जो काम किए, तो इसी वजह से उनका जो कंट्रीब्यूशन है, जो वुमेन्स थी, वुमेनहुड को ऊपर उठाने के लिए जो कंट्रीब्यूशन है, इस वजह से लोग जो है उनको बहुत याद करते हैं, उनका बहुत ही सम्मान करते हैं। और उनका जो स्ट्रगल था वो बहुत लंबा स्ट्रगल था और काफ़ी लंबे स्ट्रगल के बाद उन्होंने बहुत लंबा स्ट्रगल किया विडो रीमैरिज के लिए। यानी उन्होंने जो विधवा होती थी पहले, उन विधवाओं को, यानी जिनका हस्बैंड मर जाता था, उन लेडीज़ को दोबारा शादी करने की परमिशन नहीं होती थी, लेकिन वो उन्होंने ये मूवमेंट शुरू किया कि जो विडो हैं उनकी रीमैरिज हो सके। His humanism was across to full by the suffering of Hindu widow. जो मानवता थी ये पूरी तरीके से जो हिंदू विडो है, यानी उनको जी बेटा हमने अपने पहले वीडियो में हम पढ़ चुके हैं कि जो वुमेन्स थी, विडो वुमेन्स जो होती थी, उनको बहुत ही कष्ट का जीवन व्यतीत करना पड़ता था, ठीक है। यानी जब उनके हस्बैंड मर जाते थे उनको किसी भी तरह की परमिशन या अच्छे से रहने की परमिशन नहीं थी, तो इस तरीके से वो उनकी जो लाइफ थी वो उसको ऊपर उठाना चाहते थे। To improve his lot he gave his all, और उन्होंने बहुत सारा इम्प्रूव भी किया, बहुत सारी चीज़ें भी दी। He raised his power voice backed by the weight of eminent traditional learning in favor of widow remarriage in 1856. यानी उन्होंने विधवा पुनर् जो विधवा पुनर् पुनर्विवाह था उसके लिए बहुत आवाज़ उठाई और उन्होंने अपना सब कुछ, ये जो सुधार लाने के लिए सब कुछ उन्होंने दे दिया। बहुत सारे सुधारों के लिए उन्होंने अपना बहुत कुछ दिया।
बहुत बड़े स्ट्रगल के बाद उन्होंने ये सब किया। उनकी जो his race, जो उनकी पावरफुल वॉइस उठाई उन्होंने, ये जो ट्रेडिशनल लर्निंग थी यानी विडो रीमैरिज के लिए 1856 में उन्होंने बहुत ही ज़्यादा पावरफुल अपनी वॉइस उठाई, जो पुरानी लर्निंग ट्रेडिशनल लर्निंग थी उसके फेवर में उसको दूर करना चाहते थे और वो विडो रीमैरिज के लिए उन्होंने 1856 में ये काम किया। और बहुत जल्दी ये जो पावरफुल मूवमेंट था उसके फेवर में बहुत सारे लोग हो गए और ये जो बहुत सारे मूवमेंट शुरू किए गए। Soon a powerful movement in favour of widow remarriage was started. बहुत सारे पावरफुल मूवमेंट स्टार्ट किए गए विडो रीमैरिज के फेवर में, जो कि आज तक चल रहे हैं। उनकी जो लाइफ थी, all his life Vidyasagar campaigned against polygamy. उन्होंने अपनी पूरी लाइफ में कैंपेनिंग की पॉलीगेमी के खिलाफ। पॉलीगेमी मतलब बेटा क्या होता था पहले कि जो एक जेंट्स है वो काफ़ी सारी शादी कर सकता था, बहुत सारी शादी कर सकता था, यानी एक हस्बैंड की बहुत सारी वाइफ हो सकती थी। As a government inspector of school, वो स्कूल के गवर्नमेंट इंस्पेक्टर थे और उन्होंने थर्टी फाइव गर्ल्स के स्कूल भी ओपन किए और many of these which are ran in his own expense, और इनमें से बहुत सारे तो उनके खुद के अपने खर्चों पर चलते थे। नेक्स्ट है Henry Louis Vivian Derozio. Leader of Young Bengal movement was the young Anglo Indian Henry Vivian Derozio. जो यंग बंगाल मूवमेंट था उसके लीडर कौन थे? Anglo Indian Henry Vivian Derozio. He himself and his famous follower known as the Derozian. वो खुद भी और उनके जो जो लोग थे, उनके जो फॉलोवर थे वो किस डेरोजियन के नाम से जाने जाते थे। And Young Bengal were preferably patriot, और जो यंग बंगाल था वो पूरी तरीके से देशभक्त था। यानी ये लोग ऐसे देशभक्त थे जो उग्र थे। उग्र मतलब कि बहुत जल्दी हिंसा करने वाले लोग थे। He was just seventeen, वो केवल जब सत्रह साल के थे तो उन्होंने हिंदू कॉलेज कलकत्ता, जो हिंदू कॉलेज है उसको ज्वाइन किया एज ए टीचर, एक टीचर के रूप में, और वहाँ पर इंग्लिश लिटरेचर वो पढ़ाते थे। His father was Portuguese and mother and an English woman. उनके फादर जो थे वो तो पोर्तुगीज़ थे, लेकिन उनकी मदर एक इंग्लिश वुमेन थी। He formed a group of young studies student called Young Bengal. उन्होंने एक जो यंग स्टूडेंट थे उनका एक ग्रुप बनाया जिसको यंग बंगाल का नाम दिया गया। एज अ टीचर, एक टीचर के तौर पर he inspired the student to live by truth and shun all the vice. उन्होंने एक टीचर के तौर पर लोगों को बिल्कुल सच्चाई का साथ देकर जीने के लिए प्रेरित किया और अपनी हक के लिए, अपनी लड़ाई के लिए लड़ने के लिए प्रेरित किया। The youth, the youth also heard radical views, और उनके यूथ जो थे उन्होंने जो उनके रेडिकल्स व्यूज़ थे उसको भी उन्होंने यानी कि जैसे वो एक टीचर थे, उस टीचर के तौर पर उन्होंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को सच्चाई का साथ देने के लिए, सच्चाई के साथ रहने के लिए प्रेरित किया और सभी जो भी बुराइयाँ थी उनसे दूर रहने के लिए प्रेरित किया। लेकिन फिर भी कुछ जो उनके स्टूडेंट थे उनके अपने रेडिकल रूढ़िवादी व्यूज़ थे, ठीक है। और उन्होंने जो समाज में जो प्रैक्टिस थी या जो आइडल वर्शिप थी, उस जो सभी उसके उनके सामने बुराई ये जो परेशानियाँ आई, इन सबको दूर भी किया। जो ग्रीक फिलोसफर थे जैसे कि सुकरात, सोक्रेट्स जो थे, उन्हीं की तरह उन्होंने भी अपने स्टूडेंट्स को प्रेरित किया, एनकरेज किया कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ के जितने भी स्फेयर्स हैं उन सभी की सुलझाने का, यानी मानवता के जितने भी पहलू हैं उन सभी को सुलझाया जाए भी, चाहे वो सोशल हो, चाहे वो रिलीजियस हो या मॉरल हो। His love for truth had magnetic impact on every anyone, और उनका जो सच्चा प्यार था वही लोगों में एक चुंबक की तरह प्रभावित करता था। Who came in contact with him, जो लोग उनकी बातों को सुनकर उनके कांटेक्ट में आ जाते थे। सुकरात की तरह ही despite pressure from the both orthodox Hindu and the government he defined both. लेकिन जैसे सुकरात था थे उनकी तरह ही इनके ऊपर भी बहुत सारे प्रेशर थे। उन सभी प्रेशर के बावजूद जैसे कि ऑर्थोडॉक्स हिंदू जो पुराने रूढ़िवादी हिंदू थे या फिर जो गवर्नमेंट थी, उन सब के जो इतने भी प्रेशर थे उन उनको इन्होंने दूर किया। यंग बंगाल मूवमेंट जो था वो जब डेरोजियो जो है जो वो कॉलेज से उनको डिसमिस भी कर दिया गया, जब वो वहाँ से अपने पद से हट गए तब तक भी ये चलता रहा और बाद में सडन अचानक ही 1831 में उनकी डेथ हो गई। नेक्स्ट है देवेंद्र नाथ टैगोर। देवेंद्र नाथ टैगोर का विश्वास था कि जो ट्रेडिशनल इंडियन लर्निंग है and in the new thought of the West, और उन जो वेस्ट का नए विचारधाराएँ हैं उन पर उनका पूरा विश्वास था, ठीक है, दोनों पर। Debendranath Tagore was the product of the best in, in the time to think traditional Indian learning and the new thought of the West. Debendranath Tagore ने एक, यानी जो देवेंद्रनाथ टैगोर थे वो उस समय एक सही प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मतलब कि सही व्यक्ति थे जो ट्रेडिशनल इंडियन लर्निंग और नए विचारों के बारे में सोचने, उस समय जो टाइम था उसमें सोचने के लिए। इन थर्टी नाइन में, नाइनटी, एटीन थर्टी नाइन में उन्होंने तत्व, तत्वबोधिनी सभा जो है to propagate Ram Mohan Roy ideas, उन्होंने एक तत्व, तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की ताकि वो राजा राम मोहन राय के आइडियाज़ को फैला सके, ठीक है, और लोगों तक पहुंचा सके। इन 1843 में उन्होंने ही recognised the Brahmo Samaj and put new life into, उन्होंने ब्रह्म समाज को पहचाना और उसको नई लाइफ दी। The Samaj actively, actively supported the movement for widow remarriage, और समाज ने जो बहुत ज़्यादा विडो रीमैरिज जो थी उसको सपोर्ट किया। एबोलिशन ऑफ पॉलीगैमी, पॉलीगैमी को जो बहुविवाह वाली प्रथा थी उसको दूर करने के लिए साथ दिया और वुमेंस के एजुकेशन, इस तरह की बहुत सारी जो वुमेन्स हैं उनको सपोर्ट किया। नेक्स्ट है हमारा केशव चंद्र सेन। केशव चंद्र सेन जो थे ये भी राजा राम मोहन राय के विचारों को फैलाते थे, फैलाने वाले व्यक्ति थे। He supported the movement against the child, इन्होंने चाइल्ड मैरिज के खिलाफ बहुत सारे मूवमेंट चलाए, पर्दा सिस्टम को भी दूर करने के लिए और पॉलीगैमी सिस्टम को दूर करने के लिए के भी सपोर्ट में थे और उनके सपोर्ट में उन्होंने बहुत सारे मूवमेंट चलाए। Okay students.